आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक और ग्लेशियर टूट गया है दोस्तों उत्तराखंड में, नीति वैली में ये हुआ है। अलर्ट जारी कर दिया है। क्या खबर हम इस लेक्चर में जानेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करो यार, मजा बहुत आएगा। सब्सक्राइब करो, आपको सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। और इंस्टा पे मुझे आप फॉलो करो। देखो, उत्तराखंड सरकार ने अलर्ट इशू किया है फ्राइडे को, यानी कि कल। ग्लेशियर टूट गया है सुमा, Sumna near Sumna area of Niti valley, India China border के पास है, chamli district में आता है। उत्तराखंड में अभी आपको पता ही है, चीफ मिनिस्टर को हटाया गया, नए चीफ मिनिस्टर आए हैं तीरथ सिंह रावत। उन्होंने बोला है कि हम लगातार बीआरओ बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन, जो मिलिट्री के लिए रोड्स बनाती है हमारी आर्मी के लिए, उनसे लगातार संपर्क में है। और ये जो ब्रेकिंग है, मैंने बताया नीति वैली में रिपोर्ट किया गया और हमने तुरंत अलर्ट जारी कर दिया। अभी आपको पता ही है कि उत्तराखंड में कुछ ही महीने पहले बहुत बड़ा हादसा हुआ था, जब ग्लेशियल लेक से हुआ था या जो आउटबर्स्ट हुआ था उसकी वजह से लोगों की जानें गई थी, बहुत बड़ा हादसा। हालांकि इतना बड़ा हादसा नहीं है, लेकिन उत्तराखंड में ये इशू तो किया गया है, अलर्ट इशू किया गया है। और उसके बाद तीरथ सिंह रावत ने ट्वीट पे ट्वीट किए। माननीय गृह मंत्री श्री अमित शाह जी ने नीति घाटी के सुमना ग्लेशियर टूटने की सूचना का तत्काल संज्ञान लिया, ये तीरथ सिंह रावत ने बोला। उन्होंने इस घटना को गंभीरता से लेते हुए उत्तराखंड की पूरी मदद देने का आश्वासन दिया। दूसरा ट्वीट था कि उनकी इस तत्परता व संवेदनशीलता के लिए मैं अपने प्रदेशवासियों की ओर से माननीय गृह मंत्री श्री अमित शाह का दिल से आभार व्यक्त करता हूं। यह उन्होंने ट्वीट किया। अब देखिए, आपको याद होगा कि 7 फरवरी को यहां पे जो ग्लेशियर आउटबर्स्ट हुआ था बहुत ज्यादा खतरनाक था, वो भी नीति वैली में ही हुआ था। अब उसमें अभी तक 80 बॉडीज को डिस्कवर किया जा चुका है, 204 मिल ही नहीं रहे हैं। टोटल 204 थे, जिसमें से 80 बॉडी डिस्कवर हुई, 124 का अभी भी कोई अता पता नहीं है अभी तक। मतलब पिछले के पिछले महीने ये घटना हुई थी 7 फरवरी को, जब हड़कंप मच गया था, और अभी तक दोस्तों हम ये देख रहे हैं कि बॉडीज मिल रही हैं। ये जो सुमना एरिया है, ये रायनी विलेज जो लगभग 40 किलोमीटर दूर है, ये मतलब चाइना बॉर्डर के पास है, वहां से 40 किलोमीटर दूर है। ये जो तपोवन एरिया है जोशीमठ तहसील का chamli district में, वहां पड़ता है। रायनी विलेज के पास, रैनी विलेज के पास ऋषिगंगा रिवर पड़ती है। और नीति वैली में ही 7 फरवरी को glacier burst हुआ था, ठीक है, और बगल में ही ऋषिगंगा रिवर है। अब अगर glacier burst होगा तो प्रॉब्लम रिवर में आएगी। ऋषिगंगा, धौली गंगा नदियां यहां से बहती हैं, दो हाइड्रो पावर, पावर प्रोजेक्ट है यहां पे डाउन स्ट्रीम में। तो इतनी बुरी हालत हो गई थी कि एकदम से पानी आया और हालत खराब हो गई।
फ्लड जैसी स्थिति आ गई थी। फिलहाल यहां पे रावत ने बोला है कि हमने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को इंस्ट्रक्ट कर दिया है और लगातार हम टच में हैं, इंफॉर्मेशन मिल रही हैं। जो भी एनटीपीसी के प्रोजेक्ट हैं, क्योंकि यहां पे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स हैं, ठीक है, हाइड्रो पावर प्लांट लगे हुए हैं यहां पे, पानी से बिजली को बनाते हैं, तो जो भी प्रोजेक्ट है अभी उसको बंद कर दिया गया है। अच्छी बात यह है कि किसी भी, किसी की भी जान नहीं गई, अभी तक कोई कैजुअलिटी रिपोर्ट नहीं हुई है। और जो national disaster response force NDRF है, उन्होंने ये बोला है कि ऋषि गंगा रिवर में जो पानी है वो दो फीट ऊपर चला गया है। भाई देखो, धौली गंगा और ऋषि गंगा में ही तो फ्लड्स आए थे ना सात फरवरी को, जब ग्लेशियर फटा था तो सब उसी में जाके गिरा था और वाटर लेवल राइज हुआ था, जिसकी बहुत भयानक डेवास्टेशन हुआ था। तो अभी तो कैजुअलिटी कोई रिपोर्ट नहीं की गई है और उत्तराखंड सरकार ने अभी जो अलर्ट है वो इशू कर दिया है। और अच्छा, ये हुआ क्यों? ये स्नोफॉल की वजह से हुआ है। ये जो ग्लेशियल आउटबर्स्ट है ना, ये बहुत ज्यादा हैवी स्नोफॉल हो रही थी इस रीजन में, जिसकी वजह से हुआ है। और यहां पे जो बीआरओ के सीनियर ऑफिशियल्स हैं, ये बोल रहे हैं कि जो रोड कंस्ट्रक्शन में इन्वॉल्व थे, हम लगातार उनसे कांटेक्ट बनाने की कोशिश कर रहे हैं। Eight battalion ITBP between Malari and Sumna village ये तैनात थे, ये लगातार रोड बना रहे हैं क्योंकि चाइना के पास है, चाइना के पास बगल में चाइना है, बॉर्डर है, तो रोड बन रही है। और सेंट्रल आर्मी कमांड है वो रेस्क्यू ऑपरेशंस को पूरा कर रही है। ग्लेशियल आउटबर्स्ट पे मैंने लेक्चर्स लिए हैं, वैसे तो पूरी ज्योग्राफी कवर की है। तो अभी नंदा देवी ग्लेशियर जो है वो टूटा था, ठीक है, फरवरी में दो हज़ार तेरह में केदारनाथ में जो भयानक डेवास्टेशन हुआ था वो तो कोई भूल ही नहीं सकता, हालत खराब हो गई थी सबकी। ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड होता क्या है, जी एल ओ है जिसको बोलते हैं। देखिए इसमें जो मेल्ट वाटर होता है मोरेन या आइस के फॉर्म में, वो रिलीज हो जाता है। बस ग्लेशियर से पानी निकलता है और पानी सीधा जाता है नदी में, अगर अगर बगल कोई अगल बगल कोई नदी हुई तो। और तीन मेन फीचर होते हैं G L O G L O F के। एक तो सडन रिलीज ऑफ वाटर, एकदम से पानी रिलीज होगा। और कुछ रैपिड इवेंट, सेकंड फीचर होता है rapid events. Third, large down stream of water, upstream मतलब ऊपर जाना, मतलब अगेंस्ट डाउन स्ट्रीम मतलब नीचे जाना। तो ग्लेशियर से पानी फट, पानी गया, ग्लेशियर फटा, पानी गया और वो नीचे गया, जिसकी वजह से बाढ़ आती है, ठीक है। तो ये हिसाब किताब रहता है ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट, GLOF। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। इधर से Siddhant Agnihotri साइनिंग ऑफ। इसमें कोई भी खबर मिलेगी मैं आपको बताऊंगा। Thank you so much.